राम नगरी अयोध्या में मरियाधा पुरुशूत्तम भगवान श्री राम के जन्मोच सब पर एक बार फिर कोविड-19 का प्रकोप दिखाई दी रहा है। राम नगरी अयोध्या में राम नवमी मेले में श्रधालू को प्रवेश पर रोक लगा दी गए। उत्तर प्रदेश की मुख्य मंत्री योगिया अधित्यनात ने आयोध्या के संतों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग द्वारा राम नवमी मेले में होने वाली भीड को लेकर चर्चा की जिसके बाद संतों ने देश के राम भगतों एवं श्रधालू से अपील की है कि लोग अपने घरों में रहेकर ही पूजन अर्चन करें आयोध्या में अधिक भीड भाढ़ ना करें उन्होंने कहा कि राम नम्मी मेले अधिक भीड होने से संक्रमन का खत्रा फैलने का डर है लोग अपने घरों में भगवान श्रीराम का जन्मोत्सम बनायें जिससे हम लोग इस म पासना पूजा करें और मानाव रक्षा के लिए गाइडलाइन का पालन करें। सब उपासना करें भगवान से प्राथना करें। अध्या में भी भार की कोई आवस्यक्ता नहीं है। सब दूरी बनाए रहे हैं। मठ मंदिरों में भी हम लोग इसी तरह से कारी कर रहे हैं। जिससे कोई व्यवधान न हो सके। और इस महामारी का संकट में हम सामना कर सकें। परास्त कर सकें। यही आदेश निर्देश है। प्रमुक्त धर्माचारी हैं उनसे बारता भी की। तो प्रत्यक जगह विसेश करके जो कोविट के सेकेंड लेहर के करम में। जो प्रिवेंटिव मेजर्स हमको लिया जाना है। उसका हम लोगों ने रिरेक्शन किया और उसके लिए समस्त निदेश दिये। मानि मुक्मित्री जी का जो पिछले दिनों आदेश हुआ था ग्यारे जुलाई का जो ओर्डर था। उसमें ये था कि किसी भी धर्मिक स्थल में एक बार में पांच सेधिक लोग प्रवेस्ट ना करें। इसका भी अनुपालन करा जा रहा है। वहें जिलादीकारी अनुझा ने बताया कि मुक्यमंत्री द्वारा आयोध्या के प्रमुक धर्म आचारियों के साथ वीसी के माध्यान से संबोधित किया है। सभी कर्मचारियों को ये निर्देश दिये गए हैं कि COVID-19 के संक्रमन को देखते हुए कम से कम लोग ही मंदिरों में जाने।